आज की रेसिपी थोड़ी हेल्दी है और एकदम अलग भी है। आप जो ये आलू टिक्की देख रहे हो, आलू की बिल्कुल भी नहीं है। आलू का थोड़ा भी यूज़ नहीं किया है मैंने टिक्की को बनाने के लिए और साथ में मैं बना रही हूँ इन टिक्कियों को यूज़ करके Vada Pav, जो कि ये पाव भी जो आप देख रहे हो ना, ये आटा पाव का यूज़ किया है मैंने। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने उठाए हैं स्प्राउट्स। तो अक्सर होता है कि बच्चे नहीं खाते ना स्प्राउट्स, इस बहाने बच्चे स्प्राउट्स भी खा लेंगे। तो इसको मैं स्टीम कर रही हूँ, नीचे मैंने पानी डाल दिया एक गिलास जितना और इसको पाँच मिनट आप तेज़ आंच पे स्टीम कर लीजिएगा। थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं क्योंकि हमें इनको पीसना है। ऐसे पीसेंगे ना तो अच्छे से पीसेंगे नहीं है। तो ये देखिए बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इनको ठंडा कर लेते हैं और उसके बाद मिक्सर में डाल के इसको हम पीस लेंगे। या जो लाल चटनी मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई ना, तो उसको बनाने के लिए यहाँ पे आधा चम्मच ही सरसों का तेल मैंने लिया है, दस बारह कली लहसुन और लगभग वन फोर्थ कप जितने पीनट्स मैंने यहाँ पे लिए, इनको रोस्ट कर लेंगे हम। तो बस धीमी आंच पे दो मिनट हम इसको भून लेंगे, अच्छा सा कलर आ जाएगा, बस उतना ही इसे हमें भुनना है। और ये देखिए कलर अच्छा आ चुका है, तो एक प्लेट में निकाल लेते हैं, ये भी ठंडे हो जाएँगे। उसके बाद हम इसको पीसेंगे और सूखे लाल मिर्च आपके पास पड़े हो ना तो वो भी आप साथ में रोस्ट कर लीजिएगा, चार पांच सूखे वाले लाल मिर्च। यहाँ पे स्प्राउट्स ठंडे हो चुके हैं तो मिक्सर में डाल के मैं इसको पीस लूँगी। पीसते वक्त पानी वानी का इस्तेमाल हमें बिल्कुल भी नहीं करना है इसमें। और ये बढ़िया सी पेस्ट बन जाती है कुछ इस तरह से, दरदरी आपको दिखेगी लेकिन ये अच्छे से सॉफ्ट है, हम इसको बाइंड कर सकते हैं, इतनी अच्छी सॉफ्ट है ये। इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी में मैं पनीर का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो पनीर आप थोड़ा सा भी डाल सकते हो, ज़्यादा भी डाल सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। अगर आप आलू डालना चाहते हो ना तो आप पनीर के साथ आलू भी ग्रेट करके आप इसमें डाल सकते हो। या लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा मैं इसमें डाल दे रही हूँ ग्रेट करके। और फिर कुछ मसाले इसमें हम डाल देंगे और उसके बाद हम बाइंड कर लेंगे इसे। नमक स्वाद के अनुसार, हल्दी आधे चम्मच जितनी, धनिया पाउडर एक चम्मच जितना मैं डाल दे रही हूँ, साथ में लाल मिर्ची आधा चम्मच, आप हरी मिर्ची भी बारीक काट के इसमें डाल सकते हो, जीरा पाउडर आधा चम्मच, चाट मसाला एक चम्मच मैंने डाल दिया और गरम मसाला आधा चम्मच मैंने यूज़ किया है। यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले आप अपने पसंद से कम ज़्यादा जो पसंद हो वो आप डाल दीजिएगा। सारी चीज़ों को ना बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए हमें बस इसकी टिक्की बनानी है। अगर आपको लगे बाइंडिंग अच्छे से नहीं आ पा रही है तो आप इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर या फिर चावल का आटा डाल सकते हो या फिर ब्रेड क्रम्स भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो। मैंने अभी इसमें ना कुछ भी नहीं डाला है। मैं यहाँ पे आटे की स्लरी बना रही हूँ, तो तीन चम्मच गेहूं का आटा ले रही हूँ, उसमें ज़रा सा नमक और काली मिर्ची डाल दे रही हूँ और बस पानी डालते हुए एक ना पतली सी स्लरी हम बना लेंगे जिससे हम टिक्की को डिप करेंगे। तो बस ये स्लरी बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा पतली लग रही है मुझे स्लरी, तो आप थोड़ी सी जस्ट गाढ़ी बनाइएगा यहाँ पे।
टिक्की को डिप कर देंगे स्लरी में और फिर ब्रेड क्रम्स यहाँ पे मैंने रखे। गेहूँ के आटे की जो ब्रेड रहती है ना, उसको मैंने पीस लिया था मिक्सर में और ये ब्रेड क्रम्स रेडी है। तो बस इसको हम इसमें कोट कर लेंगे। तो अच्छी तरह से कोटिंग करने के बाद आप क्या कीजिएगा, एक प्लेट में निकालते जाइएगा टिक्कियों को और फ्रीज़र में आधे घंटे के लिए रख लीजिएगा ताकि अच्छे से सेट हो जाए। क्या सेट हो जाएँगी ना तो अच्छे से टिक्कियाँ फ्राई होती हैं। अगर आप तुरंत फ्राई करोगे ना तो कई बार होता है कि फटने के चांसेस होते हैं और वो उतना अच्छा टेक्सचर आ नहीं पाता है। तो आधा घंटा आप रख दोगे तो बढ़िया रहेगा। और आप इन टिक्कियों को ना चार पाँच दिन एयर टाइट डब्बे में भर के फ्रीज़र में आप स्टोर भी करके रख सकते हो और जब मन करे तब आप निकाल के इसको फ्राई करके खा सकते हो। तो जब तक हमारी टिक्कियाँ सेट हो रही, यहाँ पे लाल वाली जो चटनी है ना वो बना लेते हैं। तो लहसुन पीनट्स जो है अच्छे से ठंडे हो गए तो इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच और थोड़ा सा नमक डाल दिया और इसको पीस लेंगे। पीसने की जगह पे आप कूट भी सकते हो और जैसे ड्राई चिली आप रोस्ट कर रहे हो ना तो वो भी अच्छे से आप इसके साथ पीस लीजिएगा। मेरे पास थी नहीं तो मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची डाल दी जिससे कलर भी अच्छा आएगा चटनी का और बहुत ज़्यादा तीखी नहीं लगेगी। तीखा खाना चाहते हो तो तीखी वाली लाल मिर्ची आप यूज़ कर सकते हो। चलिए धनिया पुदीना मैंने मिक्सर में डाल दिया, ये भी चटनी फटाफट से बना लेंगे। दो हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आधा चम्मच ही जीरा मैंने लिया है। अदरक का टुकड़ा थोड़ा सा छोटा ही लिया है मैंने, एक इंच से कम ही है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसको पीस लेंगे। तो बस ये चटनी तैयार है, आप चाहो तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हो पीसते वक्त। तो ये दोनों तरह की चटनियाँ मेरी रेडी हो चुकी हैं। अब ये जो टिक्कियाँ थी ना, इनको भी रखे हुए पंद्रह बीस मिनट तो लगभग हो ही चुके थे, वैसे आप ज़्यादा रखिएगा। इनको हम शैलो फ्राई कर लेंगे, ऊपर से इस तरह से गरम गरम तेल डाल देंगे। और मैं इसको रिफाइंड ऑयल में ही फ्राई कर रही हूँ। और आराम से बिल्कुल पलटाएगा, क्योंकि टिक्की की साइज़ थोड़ी सी ना बड़ी रहती है ना तो पलटाने में थोड़ा सा <laughs> डर लगता है कि कहीं टूट तो नहीं जाएगी, वैसे टूटेगी नहीं। अच्छे से हमने इसको कोटिंग की है और ये बढ़िया से देखिए फ्राई हो रही है। तो बस अच्छे से धीमी आंच पे आप इसको फ्राई कीजिएगा ताकि बढ़िया से क्रिस्पी करारी हो, अंदर तक बढ़िया से सिक जाए, कच्ची ना लगे। तो धीमी आंच पे आप इसको सेकिएगा। तो ये देखिए मेरी टिक्कियाँ बन के बिल्कुल तैयार है। आप चाहो तो इसको ऐसे भी खा सकते हो चटनी या फिर सॉस के साथ। और ये टिक्की आपको अगर थोड़ी सी भी हेल्दी लग रही हो तो कमेंट में हेल्दी यमी ज़रूर से टाइप कीजिएगा। और चलिए ये मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी क्रिस्पी बनी है। तो आप साउंड सुन सकते हो, है ना, एकदम करारी सी है और खाने में भी बहुत मस्त है। ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। और मेरे पास यहाँ पे आटा पाव थे, मिल गए मुझे आटा पाव, तो मैं सोचा क्यों ना इसका Vada Pav बनाया जाए। <laughs> तो मैंने इसको ये पीसेस निकाल दिए। अब इसको कट कर ले रही हूँ। एकदम फ्रेश आटा पाव है ये। और आटा पाव तो वैसे भी ना, पाव तो अच्छा ही लगता है और आटा पाव हो तो खासकर वो ज़्यादा ही अच्छा लगेगा। चाय के साथ भी मस्त लगता है आटा पाव मुझे तो। <laughs> यहाँ पर मैं इसको सजा दे रही हूँ, कट कर लिया, चटनी हरी वाली लगा दी और ये लाल वाली dry chutney एक तरफ से लगा लेंगे। आपको पसंद हो आप चीज़ डाल दीजिएगा, जो भी आपको पसंद हो। मैं इसको सिंपल Vada Pav रख रही हूँ, एकदम सिंपल वाला Vada Pav.
और ये टिक्कियाँ जो है ना इस तरह से फंसा देंगे। तो आप अगर डाइटिंग कर रहे हो और चाहते हो Vada Pav खाने का मन कर रहा है ना तो आप ये वाली टिक्कियाँ ट्राई कीजिएगा, ये वाला आटा पाव ट्राई कीजिएगा। नॉर्मल Vada Pav से काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है ये और टेस्टी है, पेट भी भर जाएगा, इसमें स्प्राउट्स डले हैं, पनीर डला है तो काफ़ी हैवी भी है टिक्की ये और मस्त है। तो आप ऐसे भी खा सकते हो, चाहे आप इसको सेक कर भी खा सकते हो। तो घी या बटर में आप इसको रोस्ट कर सकते हो। तो थोड़ी सी तो हेल्दी है ही है। पसंद आ रहा है वीडियो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेज पे नए हैं, पेज को फॉलो कीजिएगा और इसे ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो इसको अल्टाते पलटाते हुए एकदम धीमी आंच पे सेक लेंगे हम।
तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर से बताइएगा कमेंट करके मुझे।
और मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।